Hello friends, welcome to crazy GK trick. दोस्तों, आज का वीडियो लेक्चर काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है क्योंकि आज के वीडियो लेक्चर में हम करंट अफेयर के अंतर्गत एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक को डिस्कस करने वाले हैं। टॉपिक का नाम है art and culture. Art and culture या फिर कला और संस्कृति के अंतर्गत जितने भी हाल ही में करंट से रिलेटेड न्यूज़ हैं, इनको हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। डेफिनेटली आपको यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिलेगा, तो वीडियो लेक्चर को आप अंत तक जरूर देखिए। यदि आपको इस टॉपिक की पीडीएफ चाहिए है तो आप हमारी Crazy Gk Trick की एप्लीकेशन से पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए सीधे हम टॉपिक को स्टार्ट करते हैं और पहले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए, पहला क्वेश्चन काफी महत्वपूर्ण है, डेफिनेटली आपके अपकमिंग एग्जाम में हमें देखने को मिलेगा। क्वेश्चन है, आदि शंकराचार्य की 108 फीट ऊंची प्रतिमा, समानता की प्रतिमा जिसको नाम दिया गया है या फिर स्टैच्यू ऑफ वननेस कहा गया है, तो इसका अनावरण कहाँ किया गया है? तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। इसका आंसर हो जाएगा ओंकारेश्वर, मध्य प्रदेश में। देखिए, मध्य प्रदेश में हमें दो ज्योतिर्लिंग देखने को मिलते हैं, एक तो महाकाल है ना, आप जानते ही होंगे उज्जैन में है, इसके अलावा ओंकारेश्वर खंडवा। तो मध्य प्रदेश में ये दो ज्योतिर्लिंग हैं, जिसमें से जो ओंकारेश्वर है यहाँ पर ही समानता की प्रतिमा या फिर स्टैच्यू ऑफ वननेस का अनावरण किया गया है, जो कि आदि शंकराचार्य की 108 फीट ऊंची प्रतिमा है। आप यहाँ पर इमेज में भी देख सकते हैं, ठीक है। चलिए हम थोड़ा सा हम डिटेल भी डिस्कस करेंगे क्योंकि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए, मध्य प्रदेश के खंडवा जिले में, जिले का नाम भी पूछा जा सकता है तो आपको याद रखना है, ओंकारेश्वर में मानदाता पर्वत पर आदि शंकराचार्य की 108 फीट ऊंची स्टैच्यू ऑफ वननेस का अनावरण किया गया है, ठीक है। और इसको जो नाम दिया गया है वो अद्वैत लोक नाम दिया गया है, आपको याद रखना है, ठीक है। इसे एकात्मता की प्रतिमा और समानता की प्रतिमा के नाम से भी जाना जा सकता है। तो यहाँ से भी क्वेश्चन आ सकता है कि इनमें से किसे एकात्मता या फिर समानता की प्रतिमा के नाम से जाना जाता है, तो आपको पता होना चाहिए। इसके अलावा ये जो मूर्ति है 88% कॉपर, 4% जिंक और 8% टिन के मिश्रण से बनी है, है ना, मतलब ये मिश्र धातुओं से बनी हुई है मूर्ति। इस पूरे लोक को 11.5 हेक्टेयर भूमि पर स्थापित किया गया है, ठीक है। इसके शिल्पकार कौन है? तो भगवान रामपुरी इसके शिल्पकार हैं, आपको याद रखना है। यहाँ से भी डेफिनेटली एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है। तो जितने भी ये डिटेल हैं आपको याद रखना है। थोड़ा सा हम आदि शंकराचार्य के बारे में भी डिस्कस कर लेते हैं। इनका जो जन्म है 11 मई 788 ईस्वी में कलाडी कोच्चि केरल में हुआ था और ये शिव भक्त थे, आपको याद रखना है, ठीक है। और 33 वर्ष की आयु में केदार तीर्थ में इन्होंने समाधि ली थी, केदारनाथ में इन्होंने समाधि ली थी। ऐसा माना जाता है कि ये जो थे भिक्षु के रूप में ओंकारेश्वर पहुंचे थे, ठीक है, और इनकी यहाँ पर जो भेंट हुई थी वो गोविंद भगवत पाद जी से हुई थी और इनकी भेंट यहाँ पर गुरु गोविंद भगवान पाद जी से हुई थी। वह 4 वर्षों तक इस पवित्र शहर में रहे और शिक्षा को प्राप्त किया। देखिए, यहाँ इनकी भेंट जो है ये गुरु गोविंद भगवान पाद जी से हुई और लगभग 4 वर्षों तक जो आदि शंकराचार्य थे ये यहाँ पर रहे और इन्होंने यहाँ पर शिक्षा प्राप्त की। उन्होंने 12 वर्ष की उम्र में ओंकारेश्वर को छोड़ दिया और पूरे देश की यात्रा पर निकल पड़े। उन्होंने अद्वैत वेदांत दर्शन की शिक्षाओं का प्रचार प्रसार किया और इसके सिद्धांतों को जन जन तक पहुंचाया। उन्होंने अद्वैत सिद्धांत, अद्वैतवाद का प्रतिपादन किया। वैदिक सिद्धांत, उपनिषद, ब्रह्मसूत्र, भगवत गीता पर संस्कृत की कई टिप्पणियां लिखी। ठीक है, तो काफ़ी महत्वपूर्ण है, इनके बारे में भी जानना आपको आवश्यक है। आपको याद रखना कि इनने कौन सा सिद्धांत दिया था, कौन सा दर्शन दिया था। अद्वैतवाद इन्होंने दिया था, ये आपको पता होना चाहिए। अद्वैत सिद्धांत इन्होंने दिया था, ये बात आपको पता होना चाहिए। ठीक है, चलिए इसके अलावा एक इनके बारे में एक और महत्वपूर्ण पॉइंट याद रखना है कि इन्होंने सनातन धर्म के प्रचार के लिए चारों कोनों पर भारत के चार मठों की स्थापना की थी। आप जानते ही होंगे चार जो धाम है ना, रामेश्वरम हो गया, बद्रीनाथ हो गया, जगन्नाथपुरी हो गया, द्वारका हो गया। तो यहाँ पर चार मठों की स्थापना की थी। रामेश्वरम में श्रृंगेरी मठ की स्थापना की, जगन्नाथ मंदिर में जगन्नाथपुरी में गोवर्धन मठ की स्थापना की, द्वारका धाम में द्वारका जो गुजरात में है यहाँ पर द्वारका मठ या फिर शारदा मठ की स्थापना की, और बद्रीनाथ में ज्योतिर्मठ की इन्होंने स्थापना की। तो ये सारी चीज़ें आपको याद रखनी है, काफ़ी महत्वपूर्ण है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। भारत का बयालीसवां यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल में किसे शामिल किया गया है? तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, आपको याद रखना है। तो होयसल मंदिर जो कि कर्नाटक में है, बेलूर के पास, तो इसको ही बयालीसवें बयालीसवें यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल के रूप में शामिल किया गया है। काफ़ी महत्वपूर्ण है, आपको डेफिनेटली आपके एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिलेगा। इसके अलावा एक पॉइंट और याद रखना कि इससे पहले जो इकतालीसवां यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल था वो शांति निकेतन पश्चिम बंगाल था, तो ये भी थोड़ा सा दिमाग में रखना है। और जितने भी प्रमुख यूनेस्को विश्व धरोहर साइट्स हैं इनको भी आपको याद रखने हैं। यहाँ से भी एक क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिलेगा। इसके अलावा कर्नाटक की यदि हम बात करें, चूंकि ये मंदिर कर्नाटक का है, तो कर्नाटक से हम्पी जो कि 1986 में शामिल किया गया था और पट्टाडकल जो कि 1987 में शामिल किया गया था। तो ये अन्य यूनेस्को साइट हैं, आपको याद रखना है। ठीक है, होयसल मंदिरों की यदि हम बात करें तो 12वीं और 13वीं शताब्दी ईस्वी के दौरान बनाए गए थे, जो कि होयसल साम्राज्य की अद्वितीय वास्तुकला और कलात्मक प्रतिभा को प्रदर्शित करते हैं। तो ये सभी डिटेल आपको याद रखनी है, काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अगले क्वेश्चन को डिस्कस करने से पहले थोड़ा सा मैं आपको अपडेट देना चाहूँगा। यदि आप हमारे साथ जुड़कर के किसी भी एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं तो आप हमारी रूट एप्लीकेशन और Crazy Gk Trick की एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर आपको डिफरेंट कोर्सेज मिल जाते हैं, इन कोर्सेज को आप अवेल कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर आपको इंडिविजुअल सब्जेक्ट की भी फैसिलिटी मिलती है और आपको डिफरेंट फाउंडेशन बैच भी यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। यदि आप मुझसे ज्योग्राफी पढ़ना चाहते हैं तो हमारी रूट एप्लीकेशन और Crazy Gk Trick की एप्लीकेशन पर डिफरेंट कोर्सेज आपको ज्योग्राफी के मिल जाते हैं, तो आप मेरे कोर्सेज अवेल कर सकते हैं। जीएस फाउंडेशन पढ़ना चाहते हैं तो आरंभ बैच है हमारा, आपको जीएस फाउंडेशन स्ट्रॉन्ग करना है तो आप ये वाला बैच अवेल कर सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। मैक्सिमम डिस्काउंट के लिए डीएससीजीटी कूपन कोड को अप्लाई करना ना भूलें। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। भारत के बाहर दुनिया के सबसे बड़े हिंदू मंदिर स्वामी नारायण अक्षरधाम मंदिर का उद्घाटन कहाँ हुआ है? तो इसका आंसर हो जाएगा न्यू जर्सी अमेरिका, यूएसए, है ना। जो अमेरिका है यहाँ पर आ, मतलब भारत के बाहर यदि आप बात करेंगे तो दुनिया के सबसे बड़े मंदिरों में से एक हिंदू मंदिर स्वामी नारायण अक्षरधाम मंदिर का उद्घाटन किया गया है।
इसके अलावा आप जानते होंगे कंबोडिया में भी अंकोर वाट मंदिर है जो कि दुनिया का सबसे बड़ा मंदिर माना जाता है, तो ये पॉइंट भी आपको याद रखना है। चलिए इसके बारे में हम थोड़ा सा डिटेल देखते हैं। देखिए अमेरिका के न्यू जर्सी में रोवेंसविले टाउनशिप में इस मंदिर का उद्घाटन किया गया 2023 में, है ना, 8 अक्टूबर 2023 को ही हाल ही में इसका उद्घाटन किया गया है। इसके आध्यात्मिक प्रमुख महंत स्वामी महाराज के मार्गदर्शन में किया गया है, ठीक है। इसके अलावा इस अक्षरधाम मंदिर को भारत के बाहर दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा हिंदू मंदिर कहा गया है और यह मंदिर को बनाने में चार तरह के पत्थरों का इस्तेमाल किया गया है, जिसमें लाइम जिसमें limestone, pink sandstone, marble, granite आदि शामिल है, ठीक है। तो ये सारी डिटेल याद रखिए, काफ़ी महत्वपूर्ण है। अगला क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। वर्ष 2024 तक दुनिया का सबसे बड़ा धार्मिक स्मारक वैदिक तारामंडल कहाँ बनाया जाएगा? तो काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, डेफिनेटली आपके एग्जाम्स में देखने को मिलेगा। इसका आंसर हो जाएगा मायापुरी पश्चिम बंगाल में ये बनेगा, जो कि दुनिया का सबसे बड़ा धार्मिक स्मारक वैदिक तारामंडल होगा। देखिए इस तारामंडल में होगा क्या, इस तारामंडल में ब्रह्मांड से रिलेटेड भी आपको जानकारी मिलेंगी, ठीक है। साथ ही साथ वैदिक संस्कृति के बारे में भी आपको अवगत कराया जाएगा। तो ये इस तारामंडल की विशेषता होगी, आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए थोड़ा सा हम डिटेल भी देख लेते हैं। दुनिया में सबसे बड़ा धार्मिक स्मारक बनने के अलावा यह सबसे बड़ा गुंबद भी होगा, आपको याद रखना है, ठीक है। इसमें जो गुंबद होगा ऊपर का, आप यहाँ पर देख सकते हैं, तो सबसे बड़ा गुंबद होगा। यह पश्चिम बंगाल में वैदिक तारामंडल का मंदिर इस्कॉन के मुख्यालय के रूप में भी कार्य करेगा। जो इस्कॉन है, इस्कॉन टेम्पल आप जानते होंगे, तो उसका हेडक्वार्टर भी होगा ये, या फिर मुख्यालय के रूप में भी कार्य करेगा। वैदिक तारामंडल मेहमानों को ब्रह्मांडीय निर्माण के विभिन्न हिस्सों का भ्रमण कराएगा, साथ ही साथ ब्रह्मांड से संबंधित विभिन्न पहलुओं की जानकारी भी देगा, वैदिक संस्कृति के बारे में अवगत भी कराएगा। तो ये सारी डिटेलें याद रखिए, काफी महत्वपूर्ण है। अगला क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। विश्व की सबसे ऊंची 27 फीट ऊंची नटराज प्रतिमा कहाँ स्थापित की गई है? तो इसका आंसर हो जाएगा भारत मंडपम। तो भारत मंडपम पर इसको स्थापित किया गया है, आपको याद रखना है। देखिए विश्व की सबसे ऊंची जो नटराज प्रतिमा है, दिल्ली में जो जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन स्थल था, ठीक है, तो यहाँ पर ही इसको स्थापित किया गया है, आपको याद रखना है, ठीक है। अष्ट मिश्र धातु से मिलकर के बनी यह भव्य मूर्ति 28 फीट लंबी है, आपको याद रखना है, और इसका वजन लगभग 18 टन है। यह अष्ट धातु या आठ धातुओं से मिलकर के बनी है। इसके अलावा इसको स्वामी मलाई तमिलनाडु के मूर्तिकारों मूर्तिकारों द्वारा कड़ी मेहनत से बनाया गया। तो काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है डेफिनेटली, चूंकि जी ट्वेंटी भी काफी ज्यादा न्यूज में था, ये मूर्ति भी काफी न्यूज में थी, तो यहाँ से भी एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने संत रविदास मंदिर की आधारशिला कहाँ रखी है? तो मध्य प्रदेश में हमारे प्रधानमंत्री ने संत रविदास नगर की आधारशिला रखी है, ठीक है। तो ये जो मंदिर है देखिए 12 अगस्त 2023 को हमारे जो प्रधानमंत्री हैं नरेंद्र मोदी, इनके द्वारा शिलान्यास भूमि पूजन किया गया है, ठीक है। और लगभग 11 एकड़ की भूमि में 100 करोड़ रुपए की लागत से यह मंदिर बनाया जाएगा, आपको याद रखना है, ठीक है। तो मध्य प्रदेश इसका आंसर है, याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। मई 2023 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने महात्मा गांधी जी की प्रतिमा का अनावरण कहाँ किया है? तो इसका आंसर हो जाएगा हिरोशिमा में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने महात्मा गांधी जी की प्रतिमा का अनावरण किया है। आप जानते ही होंगे हिरोशिमा और नागासाकी है ना, जहां पर 1945 में अमेरिका के द्वारा परमाणु बम गिराए गए थे। जापान के दो प्रमुख शहर हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ही महात्मा गांधी की प्रतिमा का अनावरण किया है, आपको याद रखना है हमारे प्रधानमंत्री ने, ठीक है। 20 मई 2023 को जापान के हिरोशिमा में महात्मा गांधी की प्रतिमा का अनावरण किया गया। इसके अलावा प्रतिमा की प्रस्तुति 19 से 21 मई 2023 तक जी सेवन शिखर सम्मेलन में प्रधानमंत्री की यात्रा के दौरान हुई थी। 42 इंच लंबी कांस्य प्रतिमा को पद्म भूषण पुरस्कार विजेता राम वंजी सुतार ने बनाया है, ठीक है। तो ये पॉइंट भी आपको याद रखना है, काफ़ी महत्वपूर्ण है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। किस राज्य में विश्वनाथ घाट को 2023 में भारत के सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांव के रूप में चुना गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा असम, ठीक है। असम नॉर्थ ईस्ट का एक राज्य है, यहाँ पर ही विश्वनाथ घाट आपको देखने को मिलता है, जिसे कि भारत के सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांव के रूप में चुना गया है। देखिए जो घाट है ये असम राज्य में ब्रह्मपुत्र नदी के किनारे स्थित है, आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए थोड़ा हम डिटेल भी देख लेते हैं। विश्वनाथ चरियाली शहर के दक्षिण में स्थित विश्वनाथ घाट को गुप्त काशी के नाम से भी जाना जाता है। यह नाम शहर के प्राचीन विश्वनाथ मंदिर से लिया गया है। यह सुगम्य घाट विभिन्न देवताओं को समर्पित मंदिरों के संग्रह से सजा हुआ है। तो ये सारी डिटेल याद रखिए, काफ़ी महत्वपूर्ण है। चलिए अगला क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ग्यारहवीं सदी के भक्ति संत श्री रामानुजाचार्य की 216 फीट ऊंची मूर्ति स्टैच्यू ऑफ इक्वालिटी का उद्घाटन कहाँ किया है? तो इसका आंसर हो जाएगा हैदराबाद में, ठीक है। हैदराबाद में उद्घाटन किया गया है इस मूर्ति का, ठीक है। देखिए इनकी ये हजारवीं जयंती थी, आपको याद रखना है रामु रामानुजाचार्य की, ठीक है। और इसी मौके पर इन्होंने इनकी 216 फीट ऊंची मूर्ति का उद्घाटन किया हैदराबाद में, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। चलिए थोड़ा हम डिटेल भी देख लेते हैं। देखिए जो स्टैच्यू ऑफ इक्वालिटी है ये ग्यारहवीं सदी के भारतीय दार्शनिक श्री रामानुजाचार्य की मूर्ति है, आपको याद रखना है। इसका नाम भी याद रखिएगा, स्टैच्यू ऑफ इक्वालिटी इसको कहा गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने संत की एक हजारवीं जयंती मनाने के लिए 5 फरवरी 2022 को हैदराबाद में इनकी 216 फुट ऊंची मूर्ति का उद्घाटन किया। स्टैच्यू ऑफ इक्वालिटी दुनिया की दूसरी सबसे ऊंची मूर्ति है जो बैठे हुए मुद्रा में है। थाईलैंड में बुद्ध की मूर्ति को बैठे हुए दुनिया की सबसे ऊंची मूर्ति भी माना जाता है, आपको याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य का महाबलीपुरम तट मंदिर भारत का पहला हरित ऊर्जा पुरातत्व स्थल बन गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा तमिलनाडु, ठीक है। तमिलनाडु का जो महाबलीपुरम में तट मंदिर है, ठीक है, यह हरित ऊर्जा पुरातत्व स्थल बन गया है, आपको याद रखना है, ठीक है। इस प्रोजेक्ट के तहत यदि मैं आपको बताऊं तो मंदिर को, को रोशनी देने के लिए, इसको रोशन करने के लिए सौर ऊर्जा संयंत्रों के माध्यम से इसकी जो ऊर्जा है उसकी उपलब्धता सुनिश्चित की जाती है, ठीक है। चलिए थोड़ा हम डिटेल भी देख लेते हैं। तमिलनाडु का तटीय मंदिर भारत का पहला हरित ऊर्जा पुरातत्व स्थल बन गया है, काफ़ी महत्वपूर्ण है, पॉइंट याद रखना। यह जो तटीय मंदिर है कहाँ? महाबलीपुरम में स्थित है। यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल के रूप में भी इसको दर्जा प्राप्त है। यह उपलब्धि ग्रीन हेरिटेज प्रोजेक्ट के कारण हासिल हुआ है इसको, ठीक है। इसके अलावा इस मंदिर को जो ऊर्जा दी जाती है सौर ऊर्जा संयंत्र के माध्यम से दी जाती है। इसके अलावा ये जो मंदिर है भगवान शिव और भगवान विष्णु को समर्पित है, आपको याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। वर्ल्ड सिटीज कल्चर फोरम में शामिल होने वाला पहला भारतीय शहर कौन सा है? तो बेंगलुरु जो है ये पहला शहर है, आपको याद रखना है, जो कि वर्ल्ड सिटीज कल्चर फोरम में शामिल हुआ है। चलिए डिटेल, डिटेल डिस्कस कर लेते हैं। कर्नाटक की राजधानी Bengaluru world cities culture forum का हिस्सा बनने वाला पहला भारतीय शहर बन गया है। वर्ल्ड सिटीज कल्चर फोरम शहरों का एक वैश्विक नेटवर्क है जो कि भविष्य की समृद्धि में संस्कृति की भूमिका का पता लगाने के लिए अनुसंधान और बुद्धिमत्ता साझा करता है। मतलब जो ये वर्ल्ड सिटीज कल्चर फोरम है, ये जो देश के, जो विश्व के प्रमुख देश हैं, है ना, तो ये आपस में अपनी संस्कृति को साझा करते हैं, अपनी अनुसंधान शोध को साझा करते हैं, बुद्धिमत्ता को साझा करते हैं और, और इसमें बेंगलुरु को शामिल किया गया है। बेंगलुरु डब्ल्यू सी सी एफ में शामिल होने वाला इकतालीसवां शहर है, 41 नंबर का शहर है, आपको याद रखना है। इससे पहले न्यूयॉर्क, लंदन, पेरिस, टोक्यो और दुबई जैसे छह महाद्वीपों के चालीस चालीस शहरों को इसमें शामिल किया गया है, ठीक है। सारी डिटेल याद रखिएगा, काफ़ी महत्वपूर्ण है। चलिए अगला क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, दुनिया का सबसे बड़ा रामायण मंदिर कहाँ बनाया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा चंपारण में दुनिया का सबसे बड़ा रामायण मंदिर बनाया गया है। देखिए दुनिया के सबसे बड़े मंदिर विराट रामायण मंदिर का निर्माण बिहार के चंपारण जिले से शुरू हुआ है और इसको 2025 तक पूरा होने की संभावना है, ठीक है। श्री महावीर स्थान न्यास समिति के अध्यक्ष आचार्य किशोर कुणाल के नेतृत्व में मंदिर अयोध्या में निर्माणाधीन रामलला मंदिर के आकार को पार करने के लिए तैयार किया गया है। इसके अलावा मंदिर परिसर के भीतर शैव और वैष्णव देवी देवताओं को समर्पित 22 मंदिर होंगे और 120 एकड़ भूमि वाले इस स्थल को जानकी नगर के रूप में विकसित किया जाएगा। इसमें एक आश्रम, गुरुकुल, धर्मशाला और अन्य सुविधाएं भी होंगी, आपको याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन है, दुनिया का सबसे बड़ा हड़प्पा संस्कृति संग्रहालय कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा राखीगढ़ी में, ठीक है। राखीगढ़ी में दुनिया का सबसे बड़ा हड़प्पा संस्कृति संग्रहालय स्थापित किया जाएगा। मतलब इस संग्रहालय में क्या होगा, हड़प्पा सभ्यता से रिलेटेड जो चीजें हैं, जो वहाँ से वस्तुएं प्राप्त हुई हैं, चीजें प्राप्त हुई हैं, तो उनका संग्रह किया जाएगा संग्रहालय में, उनको पब्लिक को दिखाया जाएगा, ठीक है। तो हड़प्पा संस्कृति का दुनिया का ये सबसे बड़ा संग-, संग्रहालय होगा, आपको याद रखना, जो कि राखीगढ़ी में बनाया जाएगा। और ये राखीगढ़ी कहाँ है? तो हरियाणा में ही स्थित है, यहाँ से भी क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है, आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए थोड़ा हम डिटेल देख लें। देखिए जो राखीगढ़ी गांव है ये 2600 से 1900 ईसा पूर्व के बीच सिंधु घाटी सभ्यता का हिस्सा था। राखीगढ़ी हरियाणा के हिसार जिले का एक गाँव है और यह सिंधु घाटी सभ्यता के समय से एक प्रसिद्ध पुरातात्विक स्थल भी रहा है, तो ये बात भी आपको याद रखना है, ठीक है। तो यहाँ से क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है, कैसा भी घुमा फिरा के आपको सारी चीज़ें पता होनी चाहिए।
चलिए अगला क्वेश्चन है, भारत का पहला मानचित्र कला संग्रहालय कहाँ खुला है? तो इसका आंसर हो जाएगा मसूरी उत्तराखंड में भारत का पहला मानचित्र कला संग्रहालय खुला है, आपको याद रखना है। उत्तराखंड के पर्यटन और संस्कृति मंत्री सतपाल महाराज ने विश्व पर्यटन दिवस के अवसर पर उत्तराखंड के सुरम्य शहर मसूरी में देश के पहले कार्टोग्राफी संग्रहालय जॉर्ज एवरेस्ट कार्टोग्राफी संग्रहालय का उद्घाटन किया है। यह संग्रहालय पार्क स्टेट में स्थित है, जो कि प्रसिद्ध सर्वेक्षक जॉर्ज एवरेस्ट का निवास स्थान हुआ करता था, जिनके नाम पर माउंट एवरेस्ट का नाम रखा गया है। तो आपको याद रखना है, काफी महत्वपूर्ण है। चलिए अगला क्वेश्चन है, पुरातत्वविदों की एक टीम ने मोतियों का सबसे पुराने शहर की खोज कहाँ पर की है? तो यूएई या फिर संयुक्त अरब अमीरात में मोतियों के सबसे पुराने शहरों की खोज की गई है, आपको याद रखना है, काफी महत्वपूर्ण है। ठीक है, देखिए छठी शताब्दी के दौरान इस शहर में प्राकृतिक तौर पर, अ, मोतिया, मोतियों को पैदा किया जाता था या फिर इनकी खेती की जाती थी, आपको याद रखना है। किसी जमाने में यहाँ हजारों लोग रहते थे, अब यह शहर खंडहर हो चुका है और इस शहर में मोती बनाने वाले लोग रहते हैं। यूएई के शिनिया द्वीप पर खोजा गया मोतियों का यह शहर लगभग 12 हेक्टेयर क्षेत्र पर फैला हुआ है। तो ये कुछ अन्य डिटेल भी आपको याद रखनी है, महत्वपूर्ण है। चलिए अगला क्वेश्चन है, पुरातत्वविदों ने संगम युग से जुड़ी एक क्रिस्टल क्वार्ट्ज वजन इकाई की खोज कहाँ पर की है? तो इसका आंसर हो जाएगा कीलाड़ी तमिलनाडु में यह खो-, यह खोज की गई है। ठीक है, चलिए डिटेल देख लेते हैं। तमिलनाडु में मदुरई के पास स्थित एक ऐतिहासिक उत्खनन स्थल कीलाड़ी में पुरातत्वविदों द्वारा संगम युग की एक क्रिस्टल क्वार्ट्ज वजन इकाई को खोजा गया है। 2014 में कीलाड़ी में खुदाई शुरू होने के बाद से जमीन के 175 सेंटीमीटर नीचे पाई गई क्वार्ट्ज वजन इकाई अपनी तरह की पहली इकाई है। शोधकर्ताओं का दावा है कि इसमें इस्तेमाल धान या सब्जियों के लिए नहीं बल्कि सोने कीमती और अर्ध कीमती पत्थरों जैसी अन्य मूल्य वाली वस्तुओं को तौलने के लिए किया जाता था। ठीक है, तो ये याद रखिएगा, काफी महत्वपूर्ण डिटेल है। कहाँ पर खोजा गया है? तो तमिलनाडु में खोजा गया है, इसको याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत के पहले वैदिक थीम पार्क वेदवन पार्क का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, इसका आंसर हो जाएगा नोएडा उत्तर प्रदेश। नोएडा उत्तर प्रदेश में भारत के पहले वैदिक थीम पार्क वेदवन पार्क जिसको नाम दिया गया है, इसका उद्घाटन किया गया है, आपको याद रखना है। देखिए जो वेदवन पार्क है, है ना, यहाँ पर बरगद, कल्पवृक्ष, नारियल जैसे लगभग पचास हजार से अधिक पौधे यहाँ पर देखने को मिलेंगे, इस पार्क में देखने को मिलेंगे, जिसका उल्लेख हमें वैदिक साहित्य में देखने को मिलता है। ठीक है, तो एक बार देख लेते हैं भारत का पहला, तो एक बार हम डिटेल देख लेते हैं। भारत का पहला वैदिक थीम वाला पार्क नोएडा के सेक्टर 78 में बनाया गया है। वेदवन पार्क के रूप में जाना जाने वाला यह स्थान बरगद, कल्पवृक्ष, नारियल जैसे पचास हजार से अधिक पौधों का घर है, जिसका उल्लेख वैदिक साहित्य में हमें देखने को मिलता है। ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद सभी को पार्क में दीवार, भित्ति चित्रों और मूर्ति और मूर्तियों में दर्शाया गया है। तो ये सारी डिटेल याद रखिए, काफ़ी महत्वपूर्ण है, बेनिफिशियल है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। किस राज्य में स्थित तुंगनाथ मंदिर को राष्ट्रीय स्मारक घोषित किया गया है? तो उत्तराखंड में ये मंदिर स्थित है, जिसको राष्ट्रीय स्मारक का दर्जा प्राप्त है।
देखिए, जो उत्तराखंड के रुद्रप्रयाग में ये मंदिर है, यह दुनिया के सबसे ऊंचे शिव मंदिरों में से एक है। साथ ही यह पांच केदार मंदिरों में भी सबसे ऊंचा है। ठीक है, तो ये डिटेल याद रखिएगा। प्राचीन मंदिर तुंगनाथ को राष्ट्रीय महत्व स्मारक घोषित करने के लिए केंद्र सरकार ने 27 मार्च 2023 को अधिसूचना जारी की थी। ठीक है, तो ये कुछ अन्य डिटेल है, इसको भी आपको थोड़ा सा याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, भारत के प्रसिद्ध सांची गेट की प्रतिकृति अनावरण कहाँ किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा बर्लिन, जर्मनी में भारत के प्रसिद्ध सांची गेट की प्रति, मतलब उसके जैसे ही संरचना यहाँ पर बनाई गई है, आपको याद रखना है ना। आप जानते होंगे मध्य प्रदेश की राजधानी जो भोपाल है, इसके पास ही सांची देखने को मिलता है। यहाँ पर सांची का स्तूप काफ़ी फेमस है। ठीक है, तो बर्लिन जनवरी में इसका अनावरण किया गया है, आपको याद रखना है। ठीक है, देखिए थोड़ा सा हम सांची स्तूप के बारे में देखते हैं। रायसेन जिले के अंतर्गत आता है। ठीक है, भोपाल और रायसेन पास में ही है, लेकिन ये रायसेन के अंतर्गत आता है, तो ये आपको याद रखना है। यह एक बौद्ध स्मारक है। इसके अलावा सांची का महान स्तूप मुख्यतः सम्राट अशोक महान ने तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व बनवाया था। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है, पांडुलिपियों के संरक्षण के लिए विश्व का सबसे बड़ा पांडुलिपि ग्रंथालय कहाँ बनाया जा रहा है? तो इसका आंसर हो जाएगा गुजरात। गुजरात में सबसे बड़ा पांडुलिपि संग्रहालय बनाया जा रहा है। ठीक है, इस पांडुलिपि ग्रंथालय में क्या होगा, जो प्राचीन व्याकरण है, विज्ञान, धर्म, संस्कृति, आध्यात्म आध्यात्म से रिलेटेड जो प्रमुख ग्रंथ हैं, उनका संग्रह यहाँ पर देखने को मिलेगा पांडुलिपि में। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। चलिए थोड़ा हम डिटेल भी देख लेते हैं। गुजरात के पाटन में स्थित शंखेश्वर के श्रुति तीर्थ प्राच्य विद्यापीठ में विश्व का सबसे बड़ा पांडुलिपि ग्रंथालय बनाया जा रहा है। यहाँ पर मानविकी, व्याकरण, विज्ञान, धर्म, संस्कृति, आध्यात्म आदि विषयों से जुड़े प्राचीन पांडुलिपियों के संकलन और संरक्षण का कार्य यहाँ पर किया जाएगा। विद्यापीठ में पच्चीस हजार से अधिक पांडुलिपि उपलब्ध हैं और लगभग दस हजार से अधिक पांडुलिपियों का संरक्षण और संशोधन किया जा चुका है। पांडुलिपि ग्रंथालय में मानविकी, विज्ञान, धर्म, आध्यात्म आदि क्षेत्रों आदि क्षेत्रों की एक लाख से अधिक पुस्तकें यहाँ पर उपलब्ध हैं। तो ये कुछ अन्य डिटेल भी आपको याद रखनी है, महत्वपूर्ण है। चलिए, तो ये दोस्तों आज हमने महत्वपूर्ण 20 क्वेश्चन डिस्कस किए हैं। अब कुछ अन्य क्वेश्चन को हम वन लाइनर में यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है, जो कि art and culture से ही रिलेटेड हैं। फिर लास्ट में आपके लिए मैं एक क्वेश्चन भी छोड़ूंगा जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। देखिए एक, एक और प्रमुख यहाँ पर फैक्ट है, दुनिया का पहला ताड़ के पत्तों का पांडुलिपि संग्रहालय ये कहाँ पर बना है? तो तिरुवनंतपुरम केरल में इसको बनाया गया है। चलिए अगला है, यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थलों की अस्थायी सूची में जोड़े गए प्रमुख स्थान, ठीक है, कि जो अस्थायी सूची है यूनेस्को धरोहर की उसमें कौन-कौन से स्थान जोड़े गए हैं? तो गुजरात का बड़नगर शहर है और सूर्य मंदिर मोरेड़ा है यहाँ पर, ठीक है, इन दोनों को जोड़ा गया है। यूनेस्को से विश्व का पहला लिविंग हेरिटेज यूनिवर्सिटी का दर्जा प्राप्त करने वाला विश्वविद्यालय विश्व भारती विश्वविद्यालय पश्चिम बंगाल, ठीक है, ये आपको याद रखना है। सात सौ फीट लंबी दीवार पर आधुनिक भित्ति कला की एक महान कृति वॉल ऑफ पीस का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो चेरपुलास सेरी केरल में, ये आपको याद रखना है। यूनेस्को की रचनात्मक शहरों की नेटवर्क सूची में शामिल होने वाला भारत का छठवां शहर कौन सा है? तो श्रीनगर छठवां शहर है, आपको याद रखना है। यूनेस्को द्वारा world heritage in danger site का दर्जा पाने वाला शहर उड़ीसा यूक्रेन है, आपको याद रखना, जो कि world heritage in danger site का दर्जा जिसने पाया है। अगला है यूनेस्को द्वारा सिंधु घाटी सभ्यता का प्रसिद्ध स्थल जिसे कि भारत का चालीसवां विश्व धरोहर स्थल घोषित किया गया है, तो इसका आंसर हो जाएगा धौलावीरा गुजरात। तो ये सारी डिटेल याद रखिएगा, ये भी महत्वपूर्ण है। तो जितने भी ये क्वेश्चन हमने art and culture के अंतर्गत डिस्कस किए हैं, ये ध्यान से आपको पढ़ना है, काफ़ी महत्वपूर्ण है। डेफिनेटली आपके अपकमिंग एग्जाम्स में यहाँ से क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, ठीक है। चलिए जाते जाते मैं आपके लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन छोड़ रहा हूँ। क्वेश्चन है, भारत से चुराई गई बारह सौ साल पुरानी योगिनी की मूर्ति को चालीस साल बाद वापस लाया गया, तो कहाँ से, किस देश से वापस लाया गया है, इसका आपको कमेंट बॉक्स में आंसर देना है। तो फिलहाल आज के वीडियो लेक्चर में इतना ही। वीडियो लेक्चर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, इसके अलावा अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। मिलेंगे अगले बेहतर लेक्चर में, तब तक, तब तक अपना ख्याल रखिए और पढ़ते रहिए। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।